Hello students, welcome to my channel. आज हम लोग पढ़ेंगे गॉस के नियम का उपयोग करके एक समान आवेशित अनंत समतल चादर के कारण वैद्युत क्षेत्र। तो फिगर बहुत गौर से देखिए, हमने क्या लिया है, ए बी सी डी एक अनंत लंबाई का चादर, और हमें क्या करना है, गॉस का नियम लगाना है। तो गॉस का नियम क्या होता है, बंद पृष्ठ पे ही लगता है। एक गॉसियन पृष्ठ हम कंसीडर करते हैं, तो इस पृष्ठ से दाईं तरफ एक बिंदु P लिया है और इस पृष्ठ से बाईं तरफ एक बिंदु P डैश लिया है, ठीक है। और इस पृष्ठ पे हमने गॉसियन पृष्ठ जो कि एक सिलेंडर बन रहा है, एक बेलन बन रहा है, देखिए ये क्या बन रहा है, एक बेलन। अब इस बेलन के तीन पृष्ठ होंगे, ठीक है। एक ये देखिए P बिंदु के पास देखिए एक डीए पृष्ठ है, और ठीक इसी तरीके से P डैश पे एक क्या हो रहा है, डीए पृष्ठ बन रहा है, ठीक है। और एक क्या होगा, इसका वक्र पृष्ठ, ठीक है। वक्र पृष्ठ क्या होगा, जो इसकी वक्रता पे जाएगा, एक वो पृष्ठ होगा, ठीक है। तो अब ये तीन पृष्ठों पे हमें क्या करना है, फ्लक्स का मान ज्ञात करना है, ठीक है। तो अब हम सबसे पहले किस बिंदु पे बात करते हैं, बिंदु P पे। और बिंदु P पे अगर हम वैद्युत फ्लक्स की बात करें तो देखिए फाई बराबर वेक्टर E डॉट डी ए, ठीक है, ये होगा। और जो बिंदु P पे जो क्षेत्रफल है वो क्या है, वैद्युत क्षेत्र की दिशा में है, देखिए, ठीक है। पृष्ठ और वैद्युत क्षेत्र की दिशा क्या है, एक ही दिशा में है, तो दोनों के बीच का कोण कितना हो जाएगा, जीरो डिग्री। तो E D A cos zero degree आ जाएगा, और कॉस जीरो कितना होता है, वन। तो बिंदु P पे जो वैद्युत फ्लक्स आएगा वो क्या आएगा, E इंटू डी ए। इसी प्रकार देखिए P डैश बिंदु पे आइए, P डैश बिंदु पे जो वैद्युत क्षेत्र है वो भी क्या है, इसके क्षेत्र के क्षेत्रफल के दिशा में है, तो इन दोनों के बीच में भी कोण कितना हो जाएगा, जीरो डिग्री। तो फाइव पी डैश पे, इस P डैश बिंदु पे भी जो वैद्युत फ्लक्स आएगा वो भी क्या आएगा, ई डी ए, ठीक है, क्योंकि दोनों ही बिंदुओं पे जो पृष्ठ था वो वैद्युत क्षेत्र की दिशा में था। लेकिन अगर हम जो बेलन है उसके वक्रतल से गुजरने वाले फ्लक्स की बात करें तो वो वैद्युत फ्लक्स क्या होगा, शून्य होगा, क्योंकि उसकी दिशा क्या होगी, वैद्युत क्षेत्र की दिशा के लंबवत होगा। तो उस केस में थीटा कितना हो जाएगा, 90, तो ई डी ए कॉस 90 कितना हो जाएगा, कॉस 90 का मान होता है शून्य, तो उस केस में क्या हो जाएगा, जीरो। तो इसलिए देखिए अगर हम टोटल फ्लक्स की बात करें, फाई ई बराबर फाई पी मैंने पी बिंदु पे, फाई पी डैश मैंने पी डैश बिंदु पे, और वक्र तल से गुजरने वाले फ्लक्स का बात करेंगे तो इसका मान क्या हो जाएगा, जीरो। हमने वैल्यूज रख दी, E D A plus E D A plus zero, तो इसका मान आ जाएगा टू ई डी ए। ये क्या हो गया, ये है जो हमने गॉसियन पृष्ठ माना था उस पे कुल वैद्युत फ्लक्स का मान आ गया।
ठीक है, अब इसके बाद हमने जो आवेश दिया था वो आवेश क्या होगा, Q बराबर सिग्मा इंटू डी ए, जहां पे सिग्मा क्या है, पृष्ठीय आवेश घनत्व, सरफेस चार्ज डेंसिटी। ठीक है, तो अब हम गॉस प्रमेय जानते हैं। गॉस प्रमेय क्या होती है, फाई बराबर Q अपॉन एप्सिलॉन नॉट. ठीक है, फाई बराबर Q अपॉन एप्सिलॉन नॉट और Q बराबर क्या है, सिग्मा इंटू डी ए। अब हम फाई ई का मान और Q का मान रख देते हैं, तो फाई का मान यहाँ से निकला था two E into D A और Q का मान हो जाएगा सिग्मा इंटू डी ए। अब लेफ्ट हैंड साइड और राइट हैंड साइड में से हमने D A D A cancel out कर दिया, तो यहाँ से ई का मान आ गया sigma upon two epsilon naught. ठीक है, ये क्या आ गया, वैद्युत क्षेत्र का मान sigma upon two epsilon naught. ये बहुत ही इंपॉर्टेंट फॉर्मूला है बेटा, इसी के बेस पे हम लोग आगे बहुत सारे केसेस पढ़ेंगे, उसमें फॉर्मूला बहुत यूज होता है, बहुत सारे न्यूमेरिकल आते हैं, तो बहुत ही ध्यान से देखिए formula. Thank you very much.
If you like this video, please click subscribe to watch more such videos. Thanks for watching.